अस्सलामुअलैकुम। तो कैसी है मेरी वाईटी की छोटी सी फैमिली? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे और मैं भी यहाँ पर बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं आप सबके साथ हमारे Roshan kitchen में शेयर कर रही हूँ मावा केक की रेसिपी। इसको आप मिल्क केक भी कह सकते हैं और हमारे एरिया में इसे अजमेरी बोलते हैं। तो आज मैं आप सबके साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ बिल्कुल परफेक्ट तरीके से और बिल्कुल हलवाई के जैसे आज हम इसको बनाने वाले हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट बना है और दानेदार भी है। स्वाद इसका उतना ही अच्छा है और आप यकीनन इसे बनाएंगे तो तारीफ़ ही पाएंगे। तो आप हमारी ये रेसिपी को ज़रूर बनाएं और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। बहुत ही दानेदार बनकर ये मिल्क केक तैयार होता है। चलो हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है वाइट वाला खोया, हम इसको मावा बोलते हैं, खोया भी बोलते हैं। और ये मैंने 400 ग्राम लिया है और इसी से आज हम अजमेरी बनाने वाले हैं। तो देख सकते हैं आप। अब मैं यहाँ पर एक कढ़ाई ले रही हूँ और इसमें यहाँ पर मैं 250 ग्राम दूध ऐड कर रही हूँ। 400 ग्राम हमारा मावा है और मैं यहाँ पर इसमें 250 ग्राम दूध ऐड कर रही हूँ। इसको हम यहाँ पर उबाल आने देंगे। बिल्कुल हलवाई के तरीके से आज मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। दूध को हम उबाल लेंगे और इसको हमको चलाना है कुछ देर के लिए। और ये जो साइड में थोड़ा-थोड़ा लग जाता है, इसको भी हमको बीच में ले आना है। मैंने यहाँ पर इसमें विनेगर ऐड किया है क्योंकि हमको यहाँ पर दूध को फाड़ना होता है। आधा ढक्कन यहाँ पर जो विनेगर की बोतल थी उसी से मैंने यहाँ पर विनेगर ऐड कर दिया है इसमें। और अब यहाँ पर हम वेट करेंगे, चलाते रहेंगे हम लगातार और दूध को फाड़ लेंगे हम। साइड साइड में जो भी मलाई जम रही है इसको हमको बीच में ले आना है और हमको इसको लगातार चलाते रहना है। अगर आपके पास खोया नहीं है, मावा नहीं है, तो आप ये वाली अजमेरी को दूध से भी बना सकते हैं। गैस की फ्लेम हमको यहाँ पर बिल्कुल धीमी रखनी है और धीमी आंच पर ही हम यहाँ पर दूध को उबाल लेंगे और इसको हमको चलाते रहना है। देख सकते हैं आप यहाँ पर दूध हमारा फट चुका है। इसको हम चलाते रहेंगे बिल्कुल धीमी आंच पर, जलने नहीं देना है हमें, इस बात का ध्यान रखना है, नहीं तो इसका फिर जो टेस्ट है वो बिल्कुल अलग हो जाएगा। आप यहाँ पर अजमेरी को दूध से भी बना सकते हैं। अगर आपके पास मावा नहीं है तो आप ये जो दूध का स्टेप मैं कर रही हूँ, यहाँ पर जितना भी आपको अजमेरी चाहिए उस हिसाब से आप यहाँ पर दूध ऐड कर सकते हैं।
दूध यहाँ पर बहुत ज़्यादा लग जाता है, इसलिए मैं यहाँ पर मावे से बना रही हूँ। देख सकते हैं आप यहाँ पर मैंने 250 ग्राम दूध ऐड किया था और उससे यहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ़ दो से तीन चम्मच जितना खोया बनकर तैयार हुआ है। ये वाली स्टेप करते हैं ना हम तो जब हमारी अजमेरी बनकर तैयार होती है और हम जब खाते हैं ना तो एक लच्छे टाइप का फ्लेवर आता है, जो बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस इसीलिए आप ये वाली स्टेप ज़रूर करें। अब मैं यहाँ पर इसमें मावा ऐड कर दूँगी। मैंने 400 ग्राम मावा लिया है यहाँ पर और उसको मैंने इस तरीके से तोड़ लिया है थोड़ा बहुत और इसमें हम यहाँ पर इसमें ऐड कर देंगे। इसको मिक्स कर लेंगे हम कुछ देर के लिए और ये ये पिघलने लगेगा। अच्छे से हम यहाँ पर चला लेंगे और अजमेरी बनाते वक्त आप कुछ मोटे तले का बर्तन का ही इस्तेमाल करें। मैं यहाँ पर इसमें शक्कर ऐड कर रही हूँ। तो ये आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। हमारे घर में बहुत कम मीठा पसंद करते हैं। तो मैं यहाँ पर 400 ग्राम मावे में सिर्फ़ और सिर्फ़ आधी कटोरी शक्कर ऐड कर रही हूँ, जो कि बहुत कम है। अब हम यहाँ पर इसको मिक्स करते रहेंगे और हमको यहाँ पर इसको चलाते रहना है। लगातार हमको यहाँ पर इसको चलाते रहना है और गैस की फ्लेम धीमी ही रखनी है। बर्तन आपको मोटे तले का लेना है ताकि ये जले नहीं। देख सकते हैं आप यहाँ पर। बस इसी तरीके से हमको यहाँ पर चलाते रहना है इसको और धीरे धीरे इसका कलर चेंज होने लगेगा। आप चाहें यहाँ पर तो इलायची पाउडर ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमारे इधर जो बनता है उसमें इलायची पाउडर ऐड नहीं करते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको आज हलवाई स्टाइल ही बता रही हूँ। तो मैं सेम उसी तरीके से बनाकर दिखाऊँगी आपको। तो मैं यहाँ पर इलायची पाउडर नहीं ऐड कर रही हूँ, आप चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। हमको यहाँ पर इसे तब तक चलाते रहना है जब तक ये शुगर सिरप सोख न ले, तब तक हमको इसको इसी तरीके से चलाते रहना है और इसका जो कलर है वो भी धीरे धीरे चेंज होता जाएगा। देख सकते हैं आप यहाँ पर शुगर जितना भी मेल्ट हुआ है वो सारा वापस से सूख जाएगा, तब तक हमको यहाँ पर इसको पकाते रहना है। देख सकते हैं आप यहाँ पर काफ़ी हद तक इसका कलर चेंज होने लगा है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, इसको बनने में थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन इसका जो स्वाद है इंशाअल्लाह आपको ज़रूर पसंद आने वाला है। तो आप भी हमारी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। काफ़ी हद तक इसका कलर चेंज होने लगा है।
इस तरीके से देख सकते हैं आप, बस यही कलर हमको इसका चाहिए था। मैं यहाँ पर इसको मिक्स कर रही हूँ तो देख सकते हैं आप एक तरह की जाली जैसा बन रहा है इसमें। बस इसी से हमारी जो अजमेरी है उसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा। मैं यहाँ पर अब इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और अब हम यहाँ पर इसको चलाएंगे नहीं क्योंकि हमको इसका थोड़ा सा डार्क कलर भी चाहिए। ऐसे ही हम यहाँ पर गैस बंद कर देंगे। एक बार मिक्स कर लेंगे और ऐसे ही छोड़ देंगे। और अब ये हमारी जो कढ़ाई है वो पहले से गर्म ही है तो उससे ये थोड़ा बहुत इसका कलर चेंज हो जाएगा और ये पकती रहेगी। गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है यहाँ पर और देख सकते हैं आप अभी भी ये पक रही है। तो इसी से इसका जो कलर है वो थोड़ा बहुत डार्क हो जाएगा और थोड़ा बहुत लाइट रहेगा, जो कि बिल्कुल परफेक्ट दिखेगा हलवाई की तरह। पाँच मिनट के बाद मैंने यहाँ पर फिर इसको एक कंटेनर में निकाल लिया है। मैंने यहाँ पर केक टिन ली है और उसमें मैंने यहाँ पर घी लगा दिया था थोड़ा बहुत और उसमें यहाँ पर मैं सारी अजमेरी ऐड कर दूँगी ताकि ये अच्छे से इसमें सेट हो जाए। आप चाहें तो यहाँ पर कोई प्लेट भी ले सकते हैं या फिर कोई टिफ़िन भी ले सकते हैं। सारी अजमेरी को मैंने यहाँ पर केक टिन में निकाल लिया है और इसको मैं अच्छे से टैप टैप कर दूँगी एक से दो बार। और फिर यहाँ पर अगर आप चाहते हैं तो कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। वैसे तो अजमेरी में कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड नहीं होते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर कुछ बादाम के पीस इसमें ऐड कर दिए हैं। और ऐसे भी जब हम इसको पलटेंगे ना तो ये वाली साइड नीचे आ जाने वाली है, तो आप चाहें तो ऐड करें, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर इसे ऐसे ही छोड़ दूँगी। दो से तीन घंटे में ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएंगी। देख सकते हैं आप यहाँ पर अजमेरी यहाँ पर हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है। मैं यहाँ पर अब इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। अजमेरी को निकालने से पहले हम यहाँ पर केक टिन को पहले थोड़ा सा गर्म कर लेंगे ताकि उसकी वजह से हमने इसमें जो घी ग्रीस किया था केक टिन में वो भी मेल्ट हो जाएगा और हमारी जो अजमेरी है वो भी थोड़ा बहुत मेल्ट हो जाएगी, तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। ठीक है, अब हम यहाँ पर अजमेरी के पीस कट कर लेंगे, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पहले इस पर हल्का हल्का सा निशान लगा दूँगी और मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से इसको कट कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से कोई भी शेप दे सकते हैं। इस तरीके से अभी मैं बिल्कुल निशान ही लगा रही हूँ, बाद में मैं इसके पीस कट कर लूँगी। बहुत ही आसान बनती है, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा इसका। आप हमारी ये रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना।
मैंने यहाँ पर इस तरीके से अजमेरी के पीस कट के तैयार किए हैं और यहाँ पर थोड़ा बहुत मैंने इसमें बादाम ऐड कर दी है। इस तरीके से देख सकते हैं आप यहाँ पर। हमारी जो हलवाई स्टाइल अजमेरी है, मिल्क केक है, वो बनकर तैयार हो चुका है। देखने से ही पता चल रहा होगा कि हमारी ये जो अजमेरी है कितनी दानेदार बनकर तैयार हुई है, क्योंकि अजमेरी में सबसे मेन स्टेप होता है उसका दानेदार बनना और वो आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। देखने से ही पता चल रहा होगा कि हमारी ये जो रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। आपको हमारी ये आसान सी हलवाई स्टाइल अजमेरी मावा केक की रेसिपी कैसी लगी है, आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहें। इंशाअल्लाह मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी सी और आसान सी रेसिपी लेकर आती रहूँगी। तो अपना सपोर्ट बनाए रखें और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहें। रेसिपी को लाइक ज़रूर कर दें, शेयर भी कर सकते हैं आप। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।